कुछ लोग अपनी मनमानी से और अपनी कुछ देर के मज़े के लिए ऐसी ऐसी चीज़ें कर जाते हैं जिससे सामने वाले को कई बार भारी नुकसान उठाना पड़ जाता है। यहाँ तक कि अपनी जान से भी हाथ धोना पड़ जाता है। हाल ही में एक केस सामने आया जो बुलंदशहर के मानिकपुर गांव में रहने वाली Sudiksha Bhati के साथ हुआ। सुदीक्षा अपने चाचा के साथ अपने मामा के घर बाइक से जा रही थी, तभी रास्ते में बुलेट पर सवार दो मनचलों ने उनका पीछा किया और छेड़खानी शुरू कर दी। दोनों मनचले नहीं माने और बुलेट पर स्टंट करते हुए ओवरटेक करने में लगे थे। अचानक ही उन्होंने सुदीक्षा की मोटर बाइक के सामने अपनी बुलेट पर ब्रेक मार दिया, जिससे संतुलन बिगड़ा और सुदीक्षा गाड़ी से नीचे गिर पड़ी। सिर में गहरी चोट के चलते उन्होंने मौके पर ही दम तोड़ दिया, जबकि सुदीक्षा के चाचा सत्येंद्र भाटी घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। आपको बता दें कि मनचलों की हरकत का शिकार हुई सुदीक्षा बचपन से ही पढ़ने में अव्वल थी। 2011 में सुदीक्षा का चयन बुलंदशहर के सिकंदराबाद में शिव नाडर फाउंडेशन द्वारा संचालित विद्या ज्ञान लीडरशिप अकेडमी में हुआ, जहां गरीब परिवार के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। यहां अपनी मेहनत और लगन से 2018 में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की 12वीं परीक्षा में सुदीक्षा ने अंठानवे फीसदी अंक हासिल किए। उन्होंने ज़िले में टॉप किया। इसके बाद स्कूल की तरफ से scholarship के लिए America में आवेदन दिया गया, जहां बॉब्सन कॉलेज में पढ़ाई के लिए उसे 3.8 करोड़ रुपए की scholarship मिली। चार साल के लिए पढ़ने America गई सुदीक्षा कोरोना के चलते छुट्टियों में अपने गांव आई थी। 20 अगस्त को वो वापस America लौटने वाली थी और अपने चाचा के साथ मामा के यहाँ जाते हुए इस होनहार लड़की के साथ ये घटना घटी और अपने अच्छे भविष्य का सपना संजोए अपने करियर को बनाने के लिए दिन रात मेहनत में लगी इस लड़की के सपने कुछ मनचलों की हरकत ने चकनाचूर कर दिए। वहीं पुलिस का कहना है कि ये सड़क दुर्घटना थी जिसमें सुदीक्षा की जान चली गई और बाइक भी सुदीक्षा का चचेरा भाई चला रहा था, जो कि नाबालिग है और उसने हेलमेट भी नहीं लगा रखा था। पुलिस के अनुसार घर वालों ने छेड़छाड़ की शिकायत भी नहीं की थी। वहीं परिवार वाले कह रहे हैं कि पुलिस मामले को दबाने में लगी हुई है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।